मेरे घर में बरकत नहीं हो रही है, पैसे की कमी है, रोज़ घर में झिक-झिक लगा रहता है। तो इस पर मैं बस इतना कहूँगा कि आप navratri आने वाली है कल से, देवी माँ की पूजा होगी, उससे पहले आप ये देखिए क्या आपके घर में महिलाओं का सम्मान है। आपके घर में अगर महिलाओं का सम्मान नहीं है तो बरकत कभी नहीं हो सकती है। अगर आपके घर में महिला के पैसे के लिए रो रही है, ठीक है, चाहे वो आपकी माँ हो, पत्नी हो, ठीक है, किसी भी चीज़ के लिए, सिर्फ पैसे के लिए नहीं, अगर वो किसी भी चीज़ के लिए रो रही हैं तो कैसे आप सोच सकते हैं कि आपके घर में बरकत होगी। मेरी उम्र इतनी नहीं है कि मैं आपको ज्ञान दे सकता हूँ, लेकिन ये जो मैं बता रहा हूँ शायद इसको जितना जल्दी आप जान लें उतना ज़रूरी है कि सबसे पहले आपको अपने घर में महिलाओं को खुश रखना है हर हाल में। अगर वो खुश रहेंगे तो आपके घर में बरकत भी होगी, आपके घर में पैसा भी आएगा। क्योंकि आप ये सोचिए, जब आपके घर में lakshmi ही खुश नहीं है तो कहाँ से आपके घर में lakshmi आ जाएंगी, ठीक है। अगर lakshmi ही, अगर पत्नी ही lakshmi के लिए रो रही हैं तो lakshmi कहाँ से आएंगी आपके घर। तो ऐसा करिए, इस navratri में अगर आपके घर में बरकत नहीं हो रही है, पैसे की कमी है, तो आप सौ रुपये ही कमाते हैं या बीस रुपये कमाते हैं, चाहे वो अपने मम्मी के लिए, पत्नी के लिए एक रुपये का ही सामान लेकर जाइए, लेकिन ज़रूर लेके जाइए, है ना। उन्हें खुश रखने की पूरी कोशिश कीजिए। अगर आपकी माँ खुश रहेंगी तो आपके घर में बरकत ज़रूर होगी, है ना। जिसके घर में महिला का सम्मान नहीं है तो उस घर में बरकत वैसे भी नहीं हो सकती है, ठीक है। lakshmi उसी के घर में आएंगे जिनके घर की lakshmi खुश रहेंगी। तो देवी माँ, हम देवी माँ की पूजा करेंगे। अगर हमारे घर में माँ ही खुश नहीं है, हमारी पत्नी ही खुश नहीं है, ए टू जेड, ठीक है, तो महिलाओं का सम्मान बहुत ज़रूरी है। और कोशिश करिए कि पैसा कमाइए, कुछ भी कमाइए और अप-, अपने परिवार के लिए सोचिए। और जो मैं बता रहा हूँ शायद आप समझ रहे होंगे कि अगर जिसके घर में महिला का सम्मान नहीं है वो वैसे भी खुश नहीं रह सकता है, उसके घर में हमेशा कलेश रहेगा, पैसे की कमी होगी, तंगी होगी। लेकिन छोटी-छोटी बातों से अगर आप ध्यान देंगे ना, जैसे आप घर में साफ़ सफाई करते हैं ना डेली, ठीक है, मैं साफ़ सफाई करते हैं ना, भगवान को मानते हैं, पूजा पाठ करते हैं डेली, खुद को साफ़ रखते हैं ना, तो पहले आप देखिए कि बरकत हो क्यों नहीं रही है। तो इस navratri पर आप देवी माँ की पूजा करने से पहले ये देखिए कि हम गलती कहाँ कर रहे हैं। क्या हमारे घर की माँ, बहन, बेटी और क्या बोलते हैं बीवी खुश हैं? अगर वो नहीं खुश हैं तो आपके घर में बरकत नहीं हो सकती है, ठीक है। उन्हें खुश रखिए कैसे भी रखिए, पहला आपका काम कर्तव्य बनता है कि आप अपनी माँ को खुश रखिए, उनके लिए कुछ करिए, थोड़ा बहुत ही करिए लेकिन ज़रूर करिए, जिससे वो थोड़ा सा खुशी हो, ठीक है। उनके लिए कुछ छोटा सा सामान ही खरीदिए, जितनी आपकी अभी इनकम है उसमें से थोड़ा सा परसेंट माँ के लिए कुछ खरीदिए, अपनी पत्नी के लिए करिए, है ना। तो देखिए आपकी बरकत हो भी होगी, आपके घर में lakshmi भी खुश होंगी और सब बढ़िया रहेगा, ठीक है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर कर दो सबके पास। धन्यवाद।